गुरुबार को जुलास पताल सहीद जनपत के कुल 360 केंद्रों पर 31,564 लोग को कोविट का टीका लगाया गया जिसमें फर्स रोज लेने मालों में 9,763 लोग तथा सेकेंड रोज लेने मालों में 21,801 लोग शामिल रहें जिसके संबंद में CMO डॉक्टर आशुतो ओश्कमार दोबी ने बताया कि वैक्सिनेशन कराने के लिए लोग आगे आएं तथा लोगों को वैक्सिनेशन कराने के लिए जागरूप करें तथा सभी लोग मास्क लगाएं सेनिटाइस करें अगर कहीं यात्रा पर जाना है तो उसे टाल दें किसी भी वैवाहिक कारिक्रम वा किसी फंक्शन में बुजूर्ग या बच्चों को ना ले जाएं उन्होंने बताया कि कोवीट टिका करण के चार सिधान्त हैं क्रैश, टेस्ट, किट और टिका करण इसका पालन करें तथा स्वास्त विभाग की टीम हर जगा उपलब्द है अगर किसी को कहीं पर भी किसी प्रकार की टिका करण तथा कोवीट जाच में असुविधा होती है तो कंट्रोल रूम से संपर्क करें इस संबन में गुरकपुर नियू से बात करते हुए सियमों डॉक्टर आशुतोष कुमार दुबे ने कहा हम लोग कल साम तक 73.99% लोगों को टीका लगा चुके दो जो 26 लाख 10,000 के उपर था और आज अभी हमारे पास अभी एक घंटे पहले की शुंचना थी जिसमें हम प्रथम खुराक करीब आठ ऑजार लोग को लगा चुके हैं और दूसी खुराक बारा हजार लोग आएं और टीका करण का एक अंदोलन के रूट में इसको चलाएं जिसे की हम लोग चला सकें। साथी साथ ओमीकरान का खत्रा अभी टला नहीं है, चारो तरफ तमाम तरह की अफवाहें आ रही हैं। इस अफवाहों को निर्मूल साबित करने के लिए मैं गोरखपुर की सम्वानित जंता से अनरूत करूँगा कि सभी लोग मास्क लगाएं, सोसल डिस्टेंसिंग करें, अपने को समय समय पर सनिटाइज करते रहें, सत प्रस्टिका लगाएं। अपनी अनावश्यक यात्राएं टाल दें, अनावश्यक रूप से जो सारोजनिक परिवारिक फंक्सन्स होते हैं उसको हटा दें, अगर कहीं कोई इस तरह का फंक्सन है तो उसमें बच्चों और बुजर्गों को ले जाने से बचें, इस तरह से अगर हम लोग करेंगे तो निश्चित रूप से हम लोग अपने को कोविट से सुरख्षित रह सकते हैं, कोविट के जो हमारे चार सिधान्त हैं, ट्रेस, टेस्ट, ट्रीट एंड टीका करण, इसका पालन करें, बाकि हमारी टी में हर जगा हैं, अगर कहीं पर भी किसी को किसी प्रकार की टीका करण मे कोविट की जांच में असुविधा होती है, तो हमारे कंट्रोल डूम से संपत कर सकते हैं, सर आज कितने टेज़गा पर टीका करण हो रहा है, आज हमारे पास करीब 370 अस्थानों पर टीका करण हो रहा है,